हेलो एंड welcome दोस्तों, आज के इस खास इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने इमेज को कैसे अच्छे तरीक़ा से मॉडिफाई करके, अच्छे तरीक़ा से बना करके आप किसी भी banner पे यूज कर सकते हैं। देखिए, काफ़ी सारा कन्फ्यूजन्स होता है कि हम banner kaise banaye kaise banaye, ठीक है। सब कोई banner बनाने का तो बताता है, लेकिन जो आप उस पर अपना इमेज लगाते हैं आप उसको कैसे अच्छे तरीके से करके और उस पर लगाएं कि उस banner पे, उस पोस्टर पे आपका वो इमेज अच्छा दिखे। हम आज इसी के बारे में बात करेंगे। तो इसे जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा देखेंगे, कहीं इसको स्किप नहीं करना है। अगर स्किप करते हैं तो हो सकता है वो पार्ट आप मिस कर दें जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। देखिए, शुरू करने से पहले मैं एक बात ज़रूर करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। मोबाइल से अगर आप banner बनाते हैं तो आप ज़्यादातर लोग जो है पिक्सल लैब्स का यूज करते हैं, तो हम भी पिक्सल लैब का ही यूज करेंगे। और एक और एप्लीकेशन है उसके बारे में भी हम बताएंगे जो आपके फ़ोटो को थोड़ा अच्छे तरीक़ा से बनाएगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात आ जाती है कि आप अपने फ़ोटो का background को कैसे रिमूव करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम पिक्सल लैब को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। पिक्सल लैब अब हमारा यहाँ पे ओपन हो गया। मैं इस टेक्स्ट को रिमूव कर देता हूँ। यहीं पे मैं आपको बताऊंगा कि हाँ कैसे जो background वाला इमेज है वो आप लगाते हैं तो कैसे दिखता है, फिर आप background remove करके लगाते हैं तो कैसे दिखता है, फिर आप उसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करके लगाते हैं तो कैसे दिखता है। चलिए मैं थोड़ा सा इसका जो है background को चेंज कर लेता हूँ, मैं वाइट कलर ले लेता हूँ जिसमें अच्छा दिखेगा, ठीक है। अब जब background आप कुछ भी यहाँ पे ले सकते हैं अपने हिसाब से, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि हाँ ग्रेडियंट कलर होना चाहिए तो चलिए मैं एक ग्रेडियंट भी ले सकता हूँ, कुछ इस टाइप से रहने दीजिए, चलिए ठीक है। अब यहाँ पे कुछ भी आपने लिख लिया, लिखने के बाद आप फोटो को सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके और फ्रॉम गैलरी में जाते हैं। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद आप यहाँ से क्या करते हैं, कोई भी इमेज को आप सेलेक्ट करते हैं। मैं भी यहाँ पे आता हूँ डीसीएम में जा करके अपना एक इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ जिसका मैं background हटा करके भी बताऊँगा, वही इमेज आपको यहाँ पे मैं सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। जैसे ये वाला इमेज को आप देख सकते हैं, ये इमेज है कुछ इस टाइप से। आपका background, आपका भी background होगा, कहीं ना कहीं आप खड़े होकर फोटो खिंचवाए होंगे, तो यहाँ पे कुछ इस टाइप से आपको ये देख दिखेगा। तो बताइए, इतने अच्छे तरीके से आप banner बना लिए और फोटो आपका कुछ इस टाइप से दिखे तो ये भी थोड़ा सही नहीं लगता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर सोचेंगे यार background को रिमूव कर देता। तो चलिए पहले हम बताएंगे कि इसका background आप कैसे रिमूव करेंगे। तो सबसे पहले आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र के अंदर और यहाँ पे रिमूव बीजी सर्च करना। चलिए मैं सर्च करके आपको दिखा देता हूँ, इसको अभी हटा देता हूँ, मैं सर्च करके दिखाता हूँ।
रिमूव बीजी सर्च करेंगे, कुछ इस टाइप से आ जाएगा। यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड्स पे क्लिक करके कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको अपलोड इमेज पे क्लिक करना है और अपलोड इमेज पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से इमेज को सेलेक्ट करना है। जो भी डी लाइन पे क्लिक करके मैं उस इमेज को यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ जो इमेज मैंने आपको अभी वहाँ पे दिखाया था। तो यहाँ पे जो मैंने इमेज सेलेक्ट किया था, जो दिखाया था अभी आपको पिक्सल लैब में ले जा करके, वो ये वाला इमेज था। मैं इसी को दोबारा से सेलेक्ट करता हूँ, मतलब सेम इमेज है, मतलब इसका भी background है। अब इसे मैं रिमूव करके दिखाता हूँ कि कैसे ये रिमूव हो रहा है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो background इसका रिमूव हुआ है, रिमूव होने के बाद कुछ इस टाइप से ये दिख, दिख रहा है। तो अब क्या करना है, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। जैसे डाउनलोड कर लेंगे ये आपके गैलरी में जा कर के सेव हो जाएगा। अब इस इमेज को आप पिक्सल लैब में जो भी banner बना रहे हैं वहाँ पे आप लेकर के आएंगे, तब देखते हैं कि हाँ ये कैसा लग रहा है। तो प्लस पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और यहाँ पे आने के बाद मैं उस इमेज को सेलेक्ट करता हूँ जो हमने अभी उसका background remove किया है। तो वो गया होगा डाउनलोड्स के अंदर। तो डाउनलोड में मैं आता हूँ और यहाँ पे देख लेता हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा है इसका background remove हुआ है। मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। छोटा करने के बाद यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सेम इमेज है, background के साथ ऐसे दिख रहा है और background हटाने के बाद कुछ ऐसे दिख रहा है। तो यहाँ पर भी देखेंगे कि हाँ थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा है यार। अगर इसको आप ऐसे लगाते हैं तो थोड़ा ठीक भी लगेगा, बट ये नीचे से कटा कटा सा अच्छा नहीं दिख रहा यार। तो आप सोचेंगे क्या कि इसको भी हम कैसे मैनेज करें थोड़ा सा, है ना। तो इसको मैनेज करने के लिए भी मैं बेस्ट सॉल्यूशन आपको देने वाला हूँ। एक ऐसा एप्लीकेशन है जो इसको भी थोड़ा सा मॉडिफाई करके और अच्छे तरीके से बना करके दे देता है। तो उस एप्लीकेशन का नाम है फ़ोटो एडिटर। तो मैं बीच से इसको कट करता हूँ अभी के लिए और यहाँ पे मैं फ़ोटो एडिटर ओपन कर लेता हूँ। फोटो एडिटर जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे, यहाँ पे फोटो एडिटर हमारा दिख जाएगा। मैं इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ आपको न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस टाइप से आ जाएगा। यहाँ पे हाइट विड्थ फिक्स करने के लिए है, जो भी है कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसे ही रख सकते हैं। ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे जैसे क्लिक करेंगे आपको कुछ इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं साइड में थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे टेक्स्ट एंड इमेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। टेक्स्ट एंड इमेज पे आप क्लिक करेंगे। टेक्स्ट एंड इमेज पे जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो ये बीच का ये आपको सिंबल दिख रहा है इस पे आपको करना है क्लिक। तो इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप से आपको आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो गैलरी का यह सिंबल दिख रहा है आपको इस पे करना है क्लिक और यहाँ पे सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद आपको उस इमेज को सेलेक्ट करना है जिसका आपने background remove किया था। तो मैं इस इमेज का background remove किया था तो मैं इसको क्या करता हूँ, सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। जैसे इस पर क्लिक करूँगा कुछ इस टाइप से आपको आ जाएगा। अब इसके बाद कहाँ पे क्लिक करना है वो मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे ए पे क्लिक करेंगे आप और ये पे क्लिक करेंगे कुछ इस टाइप से बन जाएगा। देखिए जितने पार्ट्स को आपको हटाने हैं इस इमेज में से, मतलब ब्लर करने हैं जिसको, उतने पार्ट्स को आप नीचे छोड़ देंगे और जो इस बॉक्स के अंदर आ रहा है ये आपका इमेज अच्छे से दिखेगा और नीचे वाले पार्ट्स को ये क्या करेगा, ब्लर कर देगा, ठीक है। तो आप इस टाइप से करके और यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप से आपको दिखेगा। आप इसको ऐसे बड़ा कर लेंगे, है ना। बड़ा करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है, अगर आप यहाँ पे अभी सही पे टिक करते हैं तो प्रॉब्लम्स होगी कि आपका जो ये पीछे का background वाइट है ये चला जाएगा, ये रिमूव नहीं होगा, ठीक है। इस background को रिमूव करने के लिए आपको क्लिक करना है यहाँ पे और यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ आई का जो वाइट background दिख रहा है, यहाँ पे एक आँख का आइकन दिख रहा है, देखिए यहाँ पे ये आपको क्या करना है, इसको करना है क्लिक। तो देखिए ये पीछे इसका पूरा background ब्लैक हो गया और ये वाइट वाला background चला गया। तो background हटाने के बाद आपको क्या करना है, इसको कर लेना है डाउनलोड। डाउनलोड पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। पीएनजी फॉर्मेट सेलेक्ट है ऑलरेडी। इस गैलरी वाले आइकन पे आप क्लिक करेंगे तो देखिए ये आपका गैलरी में सेव हो गया। आपको आ जाना है पिक्सल लैब के अंदर और यहाँ पे उस इमेज को आपको लेकर के आना है जिसका आपने नीचे से ब्लर किया है। तो प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और उस इमेज के पास चलते हैं जहाँ पे मेरा इमेज को नीचे से ब्लर करके और डाउनलोड होकर के आया हुआ है, ठीक है। तो मैं इसमें आऊँगा, यहाँ पे पिक्चर्स पे जाऊँगा। पिक्चर्स पे आने के बाद फोटो एडिटर करके एक फोल्डर बना हुआ होगा, इसमें आऊँगा और यहाँ पे नीचे देख सकते हैं हमारा इमेज यहाँ पे दिख रहा है। मैं इसको क्या करूँगा, सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस टाइप से मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। ये खाली स्पेस क्यों लेकर आए हम यहाँ पे, तो कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। आप इस इमेज को यहाँ पे अच्छे तरीके से लगा सकते हैं, जैसे भी आप यूज कर सकते हैं वैसे लगा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अब पहले जो आप लगाते थे वो इमेज ये फर्स्ट वाला है, उसके बाद आपने background को रिमूव किया, उसके बाद ये बन गया और उसके बाद आपका ये बन गया। अब देखिए सबसे बेटर इसमें थर्ड वाला आपको दिख रहा है। तो आप इस टाइप से आप अपने इमेज को मॉडिफाई करके और किसी भी banner पोस्टर पे लगा सकते हैं और लगा करके उस banner को अच्छे तरीके से डिज़ाइन करके और अच्छा लगेगा, आप इस टाइप से बना सकते हैं और उसको सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं। इस टाइप के इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मैं इस टाइप का वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। Thanks for watching.